वाईगरु जी का खालसा वाईगरु जी की फते दिल्ली सिक गुर्द्वारा मैनेजमेट कमेटी की तरफ से नई साल के पहले दिन रविवार को गुर्द्वारा श्री रकाब गन साहिप श्री गुरु गोबिन सिंग जी महाराज के 325वा प्रकाश पूरा पढणगर किर्तन रकाब गन साहिप सित्यलग नगर के फटे नगर तक निकाला गया जिसमें डी एस जी एमसी के प्रदान सरदार मंजी सिंग जी के मासचे मंजिंदर सिंग सिर्शा सरदार MPS चड़ा सरदार सकपाल सिंग सरदार अमरजी सिंग पपू सहिद सभी चुने हुए सदस्य और लाकों की संख्या में संगतों ने नगर किर्तन में हिस्सा लिया जहां नगरकिर्टन का स्वागत करने के लिए इलाके की सिंग सभाओं और संक्तों ने खाने पीने के स्टॉल लगाए और जगा जगा फूलों की वर्षा से स्वागत किया आईए देखते हैं नगरकिर्टन के कुछ अंश और सुनती हैं डीएस जीमसी के प्रधान सर्दार्मंद जी सिंग जी के महा सच्चे मंजिंदर सिंग सिरसा को झाईब कमाल दसम पता दे सारे संक्ता नो में परकाश परफ्दी लख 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 बताई देना मैं समझ आँ हों कि सहीब कमाल पता दी जो कृबानी है जो कृबानी नहोंदी ते आज मुल्क अजाद मा हुंदा और असी समर्पिता हैं गुरु शबत नो दसम पिता नो सिरी अकालताङसाफण सारा ढूँ और जेड़े लोग की अकालताङसाब नो, साथ बियुन, साहब देने लोग की आप प्री जवब देने सारीग मुले जेड़ी है वो हमेशा गुरु गुरु गरण्ज साहब नुञा। दिली से गोर्दरा मेंजमेंट कमेटी वलो उत्थे वदाई भी दिन आए और उमीद कर देयां आसी इससे तरह मिलके पंतरी चड़ी कला वास्ते कौम दी चड़ी कला वास्ते कार्च करांगे प्रमात्मा साड़े सारे आत इससे तरह तरस्खावे जिमें सानु दबे कुछ ल आप ने देखा कितना खुबसूरत नजारा था नगर किर्तन का क्योंकि दुनिया भर में शीरी गुरु कोबिन सिंग जी महाराज का तीन सो पचासमा प्रकाश पूरव मनाया जा रहा है जिसके चलते संगतों में जादा ही उत्सा नजर आ रहा है